हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग एक इंटरेस्टिंग स्टोरी को English में ट्रांसलेट करेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों साथ ही हम लोग कुछ English वर्ड्स भी सीखेंगे जो Competitive English के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे कंजीनियल। दोस्तों कंजीनियल और कंजेनिटल, इसका क्या अर्थ होता है? कंजीनियल का अर्थ होता है एक समान रुचि रखने वाला, एक समान रुचि रखने वाला। और कंजेनिटल का अर्थ होता है जन्मजात, यानी जन्म से, जैसे जन्म से अंधापन, कंजेनिटल ब्लाइंडनेस। और he is my congenial friend, मतलब कि एक समान इंटरेस्ट रखने वाला। तो ये काफी इंपॉर्टेंट वर्ड है। दोस्तों एक और खास वर्ड है सॉर्डिड। सॉर्डिड का अर्थ होता है गंदा या फिर फटेहाल। तो ये काफी इंपॉर्टेंट वर्ड है, यानी कि बहुत ज्यादा पोवर्टी, गरीबी, फटेहाल या फिर गंदे स्थिति में रहना सॉर्डिड कहलाता है। और दोस्तों मैं आप लोगों को एक और वर्ड सिखा देता हूं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है और यूजफुल वर्ड है, स्पेरिंगली, किफायत से। मान लीजिए कि आपके पास कोई सामान बहुत कम है और दस आदमी में बांटना है, यानी कि खाने पीने की सामान ही मान लीजिए, तो थोड़ा-थोड़ा करके आप देंगे किफायत से। आप कह सकते हैं ऐड शुगर स्पेरिंगली, यानी कि थोड़ा-थोड़ा करके किफायत से चीनी ऐड कीजिए। तो ये कुछ वर्ड्स है, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। हमें बीच-बीच में वर्ड्स भी सीखने चाहिए और ये एडवांस्ड लेवल के वर्ड्स थे। आइए दोस्तों अब हम लोग Translation की तरफ आगे बढ़ते हैं। एक बूढ़ा आदमी एक गांव में रहता था, तो यहाँ पर है रहता था, यानी कि यह सिंपल पास्ट टेंस में है। और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे देयर से भी आप शुरू कर सकते हैं, there lived an old man in a village, या फिर आप डायरेक्टली एन ओल्ड मैन से भी शुरू कर सकते हैं, an old man lived in a village. एक बूढ़ा आदमी एक गांव में रहता था। दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, स्किप करके नहीं देखेंगे, हो सकता है कि कुछ चीजें मिस हो जाए।
और यदि मैं लॉन्ग वीडियो बनाता हूँ तो आप लोगों के लिए ही बनाता हूँ, मैं भी तो शॉर्ट में बना सकता हूँ। फिर आप कहेंगे कि सर आपने समझाया नहीं, तो यदि मैं समझाता हूँ तो आप कृपया वीडियो को भी पूरा देखें। जब वह कमज़ोर हो गया तो वह अपने बेटे, बहू और चार साल के पोते के पास रहने के लिए गया। तो दोस्तों यहाँ पर है जब वह कमज़ोर हो गया, तो जब के लिए when use करते हैं, और कमज़ोर होना यानी कि he became weak. When he became weak, become से बिकेम बन जाएगा, वर्ब टू यूज करेंगे क्योंकि यह सिंपल पास्ट टेंस में है। When he became weak, तो वह अपने बेटे, बहू और चार साल के पोते के पास रहने के लिए गया। He went to live with यानी के साथ, his son, अपने के लिए यहाँ पर his use करेंगे, ही रहेगा तो his use करेंगे, सी रहेगा तो हर यूज करेंगे, दे रहेगा तो there use करेंगे, वी रहेगा तो our use करेंगे, बहू यानी कि daughter in law, daughter in law and a four year old grandson यानी कि पोता। When he became weak, he went to live with his son, daughter-in-law and a four-year-old grandson. बूढ़े आदमी का हाथ हिलता था, तो हिलना का सेक होता है। सेक मीन्स दो चीज होता है, हिलना भी होता है और हिलाना भी होता है। उसी तरह दोस्तों हाइड मीन्स छिपना भी होता है और छिपाना भी होता है। दोस्तों सेक का वर्ब फॉर्म क्या होता है? सेक, सुक, सेकन। तो यहाँ पर वर्ब टू यूज करेंगे। हाथ हिलता था यानी कि सिंपल पास्ट टेंस में ही मानेंगे। बूढ़े आदमी का हाथ हिलता था यानी कि the old man's, यहाँ पर का के लिए अपस्ट्रोफी कोमा दे देंगे, हैंड सुक। उसकी नजर धुंधली हो गई थी। तो दोस्तों नजर को English में क्या कहते हैं? आई साइट। तो यहाँ पर लिखेंगे his eyesight became blurred भी आप लिख सकते हैं और वॉज ब्लर्ड भी लिख सकते हैं। बिकेम या फिर वॉज ब्लर्ड।
जैसे आप फोटो एडिट करते हैं तो ब्लर करते हैं, तो वही ब्लर्ड यहाँ पर यूज होगा। उसके कदम भी लड़खड़ाते थे। तो दोस्तों लड़खड़ाना का English क्या होता है? फॉल्टर। और कहीं पर चलते चलते ठोकर खा लेना स्टम्बल कहलाता है। और हॉबल का मतलब भी होता है लड़खड़ाना। तो ये सभी कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स है। उसके कदम भी लड़खड़ाते थे, हिज स्टेप ऑल्सो फॉल्टर्ड, यानी कि लड़खड़ाते थे। The old man's hand shook, his eyesight became blurred, his step also faltered. परिवार ने रात में अपना भोजन एक साथ किया, यह भी सिंपल पास्ट टेंस में है। द फैमिली रात में भोजन एक साथ किया, तो दोस्तों रात में डिनर ही करते हैं, तो यहाँ लिखेंगे टुक देयर डिनर। परिवार में एक से अधिक लोग हैं इसलिए देयर यूज करेंगे। The family took their dinner together at night. The family took their dinner together at night. जब बूढ़ा आदमी डाइनिंग टेबल पर बैठा तो उसके हाथ कांपने लगे। When the old man sat at the dining table, when the old man sat at the dining table, उसके हाथ कांपने लगे। तो के लिए एक कॉमा देंगे। हिज हैंड या हैंड्स भी दे सकते हैं, बिगेन टू शेक, या फिर आप यह भी लिख सकते हैं हिज हैंड्स सुक। वह भोजन को ठीक से नहीं देख पाता था। तो दोस्तों यहाँ पर है देख पाता था या देख सकता था, हम लोग कैन का पास्ट फॉर्म कुड यूज करेंगे, या फिर वॉज नॉट एबल टू का भी यूज कर सकते हैं। Was not able to see यानी देखने में समर्थ नहीं थे, और कुड का भी यूज कर सकते हैं। आप लोग दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, और इसके बाद और भी वीडियोस आपको एंड स्क्रीन पर दिखाई देंगे, तो सभी वीडियोज को जरूर देखिए, आपकी English जरूर इंप्रूव होगी और साथ ही साथ आपकी Competitive English की भी तैयारी हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर लिखेंगे he could not see the food properly, यानी कि ठीक से या अच्छे तरीके से, तो आप प्रॉपरली यूज करेंगे। He could not see the food properly. मटर उसके चम्मच से लुढ़क कर जमीन पर गिर जाता था। तो दोस्तों यहाँ पर है लुढ़क कर गिरना, इसे English में रोल ऑफ कहा जाता है। रोल मीन्स होता है लुढ़कना और ऑफ मतलब होता है किसी चीज से हट जाना, उससे गिर जाना यानी दूर चला जाना। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे the peas rolled off the spoon, यानी कि चम्मच से गिर जाता था जमीन पर, यानी कि ऑन टू द फ्लोर, यानी घर पर तो फर्श ही रहेगा, फ्लोर मतलब फर्श होता है। और दोस्तों ऑन टू का प्रयोग कब होता है? देखिए ऑन मतलब किसी चीज के ऊपर और टू मतलब एक तरह से डायरेक्शन दिखाता है, गति दिखाता है। जैसे इन टू होता है उसी तरह ऑन टू भी होता है। मान लीजिए दोस्तों कि यह कोई फर्श है और यहाँ पर कोई सामान है, यदि यहाँ से वो सामान गिरेगा तो इसके ऊपर गिरेगा और थोड़ा सा मूवमेंट भी दिख रहा है यानी गति भी है, इसलिए ऑन और टू दोनों यूज करेंगे एक साथ तो ऑन टू हो जाएगा। इन टू का मतलब अंदर चला जाना, क्योंकि यह फर्श है तो फर्श के अंदर तो नहीं जाएगा, ऊपर ही रहेगा, इसलिए ऑन यूज होगा। यदि यहीं पर पानी रहता, वाटर रहता तो इन टू यूज होता। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को अंतर समझ में आ गया होगा कि ऑन टू और इन टू में क्या अंतर है। The peas rolled off the spoon on to the floor. जब वह दूध की गिलास को पकड़ता था तो यह अक्सर टेबल क्लॉथ पर गिर जाता था। तो दोस्तों यहाँ पर पकड़ता था, गिर जाता था, यानी कि सिंपल पास्ट टेंस में ही लिखेंगे। पकड़ना का होल्ड भी होता है। कैच मतलब जैसे बॉल को पकड़ते हैं तो कैच, और जैसे कोई सामान पकड़ते हैं, गिलास पकड़ते हैं, हाथ में कलम पकड़ते हैं तो होल्ड यूज करेंगे। होल्ड का वर्ब फॉर्म क्या होता है? हेल्ड, हेल्ड। तो दोस्तों यहाँ पर जब के लिए व्हेन यूज करेंगे। When he held the glass, दूध की, ऑफ मिल्क, तो के लिए एक कोमा दे देंगे। यह अक्सर टेबल क्लॉथ पर गिर जाता था, यह के लिए इट यूज करेंगे। It often fell on the table cloth. When he held the glass of milk, it often fell on the table. तो यहाँ पर फॉल से फेल बनेगा, फॉल, फेल, फॉलन, इसका वर्ब फॉर्म होता है, वर्ब टू यूज होगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को एक एक चीज समझ में आ रहा होगा। दोस्तों आप लोग सभी मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, साथ ही साथ टेलीग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए।
और आपको लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर इस चैनल के अबाउट सेक्शन में जाएंगे तो आपको लिंक मिल जाएगा। इस गड़बड़ी से बेटे और बहू परेशान हो गए। तो दोस्तों किसी भी चीज़ से परेशान हो जाना, आप बिकम इरिटेटेड का यूज कर सकते हैं, बिकम इरिटेटेड। तो दोस्तों यहाँ पर सब्जेक्ट कौन है, कौन इरिटेटेड हो जाता था, तो बेटे और बहू, तो इसे ही पहले लिखेंगे। The son and the daughter in law became irritated. इस गड़बड़ी से, विद दिस मेस। दोस्तों मेस का मतलब होता है गड़बड़ी, उलझा देना किसी भी काम को, और से के लिए विद यूज करेंगे। The son and the daughter in law became irritated with this mess. इसलिए पति पत्नी ने उसके लिए कोने में एक छोटा सा टेबल लगा दिया। तो दोस्तों टेबल लगा दिया, आप सेट यूज कर सकते हैं, सेट अ टेबल, या फिर प्लेस्ड यानी पास्ट में, और टेबल का भी यूज कर सकते हैं। सेट का वर्ब फॉर्म सेट ही होता है, इसलिए so the husband and wife एक छोटा सा टेबल लगा दिया, set a small table for him, उसके लिए कोने में, in the corner. So the husband and wife set a small table for him in the corner. चूंकि उसने दो तीन डिश तोड़ दिए थे, उनका भोजन एक लकड़ी के कटोरी में परोसा गया। चूंकि के लिए एज यूज करेंगे, एज ही। दोस्तों इसमें दो सेंटेंस है, एक काम पहले हुआ और दूसरा काम जस्ट उसके बाद हुआ। तो यहाँ पर हम लोग हैड यूज करेंगे, as he had broken two three dishes, उनका भोजन एक लकड़ी के कटोरी में परोसा गया। तो यहाँ पर है परोसा गया, यानी कि यह पैसिव वॉइस में है, और सिंपल पास्ट टेंस में है, जैसे एक पत्र लिखा गया, अ लेटर वाज रिटन। उसी प्रकार परोसा गया, वॉज सर्व्ड, और यहाँ पर सब्जेक्ट आएगा। तो क्या परोसा गया? उनका भोजन, हिज फूड वॉज सर्व्ड, किस चीज में? एक लकड़ी के कटोरी में, इन अ वुडन बाउल, यानी लकड़ी से बना सामान वुडन कहलाता है। As he had broken two three dishes, his food was served in a wooden bowl. बूढ़े आदमी के आंखों में आंसू होते थे जब वह अकेले खाता था। तो यहां पर लिखेंगे the old man had tears in his eyes, यानी आंसू होते थे उनकी आंखों में। The old man had tears in his eyes, जब वह अकेले खाता था। When he ate alone. The old man had tears in his eyes when he ate alone. Eat से एट बनेगा, ईट एट ईटन होता है, वर्ब टू यूज करेंगे। और दोस्तों यदि आप शुरू से टेंस सीखना चाहते हैं तो टेंस के प्लेलिस्ट में जरूर जाएंगे, और बिल्कुल जीरो लेवल से इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो lesson 1 से जरूर देखेंगे। पोता ये सभी चीजें चुपचाप देख लिया था, तो यहाँ पर लिखेंगे द ग्रैंडसन, और ध्यान से देखना वॉच कहलाता है, वॉच्ड इट ऑल, चुपचाप यानी कि silently. The grandson watched it all silently. एक शाम डिनर के पहले माता-पिता ने नोटिस किया कि उसका बेटा लकड़ी के टुकड़ों से खेल रहा था। तो दोस्तों यहाँ पर आप एक वर्ड सीखिए, स्क्रैप। स्क्रैप का क्या अर्थ होता है? यानी कि टूटा-फूटा सामान, जो बचा-खुचा सामान होता है, यानी जिसे हम रद्दी सामान कहते हैं। दोस्तों यहाँ पर है एक शाम डिनर के पहले, वन इवनिंग बिफोर डिनर, माता पिता ने नोटिस किया, यानी कि सिंपल पास्ट टेंस में द पेरेंट्स नोटिस्ड दैट उसका बेटा लकड़ी के टुकड़ों से खेल रहा था। His son was playing with the scraps of wood. पिताजी ने प्यार से बच्चे से पूछा, तुम क्या बना रहे हो? तो यहां पर लिखेंगे the father asked him sweetly, प्यार से, तुम क्या बना रहे हो? What are you making? The father asked him sweetly, what are you making? बच्चे ने प्यार से जवाब दिया, मैं एक छोटा कटोरा आपके और मम्मी के लिए बना रहा हूं। The child replied sweetly, मैं एक छोटा कटोरा आपके और मम्मी के लिए बना रहा हूं। तो यहाँ पर है बना रहा हूं, यानी कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में, जैसे मैं जा रहा हूं I am going, तो उसी प्रकार मैं बना रहा हूं I am making. क्या बना रहा है? अ स्मॉल बाउल, एक छोटा कटोरा, किसके लिए? आपके और मम्मी के लिए। For you and mummy. The child replied sweetly, I am making a small bowl for you and mummy. जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं भी आपको इसी लकड़ी के कटोरे में भोजन परोसूंगा। तो दोस्तों इसमें दो सेंटेंस है। जब मैं बड़ा हो जाऊंगा, यानी जो पहला सेंटेंस है जो व्हेन के साथ शुरू होगा उसे सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही लिखेंगे, यानी कि सेल विल का यूज नहीं करेंगे। तो यहां पर लिखेंगे व्हेन आई ग्रो अप, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा, तो के लिए एक कॉमा दे देंगे, मैं भी आपको इसी लकड़ी के कटोरे में भोजन परोसूंगा। I will also, और दोस्तों जो सेकंड पार्ट है सेंटेंस का उसमें विल आपको यूज करना है। सर्व द फूड, इसी लकड़ी के कटोरे में, in this wooden bowl. When I grow up, I will also serve the food in this wooden bowl. यह सुनकर माता-पिता निःशब्द हो गए और शर्म महसूस किया। यह सुनकर, हियरिंग दिस, द पेरेंट्स, और दोस्तों पेरेंट्स हमेशा प्लूरल फॉर्म में होता है, यहाँ पर वर यूज करेंगे, वर, या फिर आप बीकेम का भी यूज कर सकते हैं, बीकेम स्पीचलेस, और शर्म महसूस किया, एंड फेल्ट असेम्ड, फील से फेल्ट बन जाएगा। Hearing this, the parents were became speechless and felt ashamed. उन लोगों ने महसूस किया कि उनके कर्मों का असर उनके छोटे बच्चे पर पड़ेगा। तो दोस्तों किसी भी चीज पर असर पड़ना उसे इंग्लिश में हैव एन इम्पैक्ट लिख सकते हैं, have an impact on something. और मान लीजिए पास्ट में है तो हैड यूज करना पड़ेगा, had an impact on something. तो यहाँ पर लिखेंगे उन लोगों ने महसूस किया, दे, किसी भी चीज को महसूस करना रियलाइज भी कहलाता है, यानी रियलिटी का पता चल जाना। दे रियलाइज्ड दैट, उनके कर्मों का असर, हिज एक्शन, यहाँ पर है पड़ेगा, वुड यूज करेंगे, पास्ट फॉर्म विल का, वुड हैव एन इम्पैक्ट, उनके छोटे बच्चे पर, on their small child. They realized that his action would have an impact on their small child. बच्चे नकल करते हैं जो उनके माता-पिता करते हैं। यहां पर लिखेंगे चिल्ड्रन इमिटेट, यानी नकल करना, जो उनके माता-पिता करते हैं, what their parents do. Children imitate what their parents do. हमें याद रखना चाहिए हम जो बोते हैं वही काटते हैं। हमें याद रखना चाहिए, we should remember चाहिए के लिए शुड यूज करेंगे, एक तरह से सलाह है। और दोस्तों यहाँ है, हम जो बोते हैं वही काटते हैं। बोना का English साव होता है और काटना का English रीप होता है, खासतौर से फसल काटना। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग काटते हैं, वी रीप, जो हम बोते हैं, what we sow. We should remember we reap what we sow. उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, कुछ ना कुछ कमेंट जरूर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि मेरे जितने भी वीडियोज हैं इस तरह के सभी वीडियोज को जरूर देखेंगे। और यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप lesson 1 से जरूर देख सकते हैं, आप टेंस के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं और फिर इस वीडियो को देख सकते हैं। हालांकि मैं आप लोगों को पूरी तरह से एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं। All right, dear students and friends, thanks for watching. Have a great day. Enjoy yourself.